subscribe and press the bell icon to never miss a video from 2YITMs A is equal to 1, 2, 3, 4 B is equal to X, Y, Z R is a relation which is defined like this find the domain of R represent R by an arrow diagram तो यहापे आपे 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 सीखेंगे और देखें कितना आसान है आप यह समझ सकते हैं कि domain अगर आपको लिखना है तो बस relation के पहले वाले elements को बिना repeat के हुए लिख दो 1, 1 दो बार है तो एकी बार लिखेंगे 3, 4 का तम बात ठीक है? फिर उसके बाद range आजाए है range में second वाले component X, Z, X, Y तो X, Y, Z लिख सकते हो X, Z, Y भी लिख लेके कोई लिखकर नहीं थी बस domain हो गया, range हो गया, काम खतम हो गया first part निप्टा लिया second part में हम लोगों को arrow diagram बना ला ठीक है? याद रखिए गाद जब भी arrow diagram बनाते हैं तुम लोग domain range नहीं बनाते हैं हम लोग A और B बनाते हैं ठीक है? 1, 2, 3, 4 X, Y, Z अब ये dot लगा देते हैं और 1 का, अब इस relation को ही देख ले दे 1 का X relation है तो ये arrow यहाँ पर बना ले हैं कुछ लोग arrow यहाँ पर बना ले टें, कोई रिक्कत नहीं है और 1 का relation Z से भी है 3 का X से 3 का X से 4 का Y से बस बदिया आपका ऐरो डाइग्रम झाल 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 झाल